nagpur जिले में जिला परिषद पंचायत समिति का चुनावी माहौल चल रहा है। इसी बीच काटोल विधानसभा क्षेत्र में कांग्रेस के बड़े नेता बीजेपी के उम्मीदवार के प्रचार नियोजन सभा में उपस्थित होने से संदेह के घेरे में आ गए हैं।
अब आशीष देशमुख इनको कांग्रेस से खदेड़ देने की मांग कांग्रेस के कार्यकर्ता कर रहे हैं। 21 अगस्त को काटोल तहसील और नरखेड़ पंचायत समिति कार्यालय में एक शासकीय सभा का आयोजन हुआ था। स्टेज पर महाराष्ट्र राज्य के मंत्री और सावनेर विधानसभा क्षेत्र के आमदार सुनील केदार और काटोल के माजी आमदार आशीष देशमुख इनमें कहासुनी हो गई। इससे आहत हुए आशीष देशमुख ने सुनील केदार पर चल रहे बैंक घोटाले के आरोपों को ध्यान में रखते हुए मंत्री पद से निकालने की मांग आशीष देशमुख ने की थी। इसके बाद जिला परिषद और पंचायत समिति चुनाव के विषय में कांग्रेस की एक सभा में सुनील केदार की आक्रामक भूमिका देखने को मिली। कांग्रेस का कितना भी बड़ा नेता हो, अगर वह कांग्रेस से बेईमानी करता है तो उसे वहीं पकड़कर मारो, यह कहकर युवा कांग्रेस कार्यकर्ताओं में ऊर्जा भर दी थी। अब आशीष देशमुख के भाजपा प्रचार में देखे जाने की खबर सामने आने के बाद कांग्रेसी खेमे के सुनील केदार के समर्थकों ने माहौल को गरमाया है। बीजेपी प्रचार की एक छोटी बैठक की फोटो वायरल हो गई, जिसमें काटोल तहसील के सावरगांव सर्कल से पार्वताबाई कालबांडे, ये बीजेपी की उम्मीदवार, इनकी निवासस्थान में बीजेपी के प्रचार हेतु आयोजित छोटी सभा 25 सितंबर को संपन्न हुई। इस बैठक में भाजपा के उकेश चौहान और उनके कार्यकर्ता थे। इस छोटी सभा को आशीष देशमुख लीड कर रहे हैं, ऐसा वायरल फोटो में दिखाई दे रहा है। आशीष देशमुख को कांग्रेस पक्ष से निलंबित करने की मांग कांग्रेस के विभागीय बूथ समन्वयक प्रकाश वसु, इन्होंने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले, शिस्तभंग समिति अध्यक्ष पृथ्वीराज चौहान, प्रदेश प्रभारी एच के पाटिल इनसे की है। nagpur जिले के युवा कांग्रेस जिला अध्यक्ष राहुल सीरिया ने एक वीडियो में अपना बयान जारी किया, जिसमें उन्होंने आशीष देशमुख के निलंबन की मांग की।
ये सवाल मेरे भी मन में है कि आशीष देशमुख कांग्रेस के या बीजेपी के, क्योंकि उनकी हरकतें जो है वो एकदम बीजेपी के कार्यकर्ता और बीजेपी का नेता बनकर जो एक का, कार्यकर्ता काम करता है उस तरह की वो कर रहे हैं, जो कि एक बीजेपी की बी टीम कांग्रेस में काम कर रही है। ये है आशीष देशमुख। इन्होंने कल जाकर सावरगांव में वहाँ के जो उम्मीदवार है जिला परिषद सर्कल के पार्वताताई कालबांडे, इनका प्रचार में वो ये उपस्थित थे, इनका प्रचार करने वो गए थे और इसी का विरोध युवक कांग्रेस तीव्रता से करेंगी और ये अपने अंदाज में इनको ये जवाब देंगी कि कांग्रेस से गद्दारी क्या होती है। और मैं ना, श्री नाना पटोले जी से ये आह्वान करता हूँ, ये विनती करता हूँ कि इन्हें तत्काल पार्टी से निलंबित करें और पार्टी को इन जैसे गद्दारों से बचाया जाए।